ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं आपका अक्स निगार सहाफ़ी Manoj Aligadi और मेरे साथ में है मलिका तरन्नुम मोहतरमा रिहाना शाहीन, जो राष्ट्रीय नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपने शेर व शायरी, ग़ज़ल, कतार और गीत के लिए जानी जाती हैं। उत्तर प्रदेश के अलीगढ़ ही नहीं बल्कि भारत और के बाहर कई देशों में आप अपनी शेर व शायरी, कतार का जलवा बनवा मनवा चुकी हैं। आइए हम बात करते हैं मोहतरमा रिहाना शाहीन जी से। मोहतरमा, आपका मैं पुरखुलूस इस्तकबाल करता हूँ।
बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत दिल की गहराइयों के साथ आपका शुक्रिया।
मोहतरमा, आपका जो आप काफ़ी मारूफ हैं अपने इस फील्ड में, तो क्यों ना बातचीत की शुरुआत कुछ रोमांस से की जाए, रोमांटिक अंदाज में की जाए।
आ, Manoj Aligadi साहब बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, बहुत खूब लिखते हैं और बहुत खूब कहते हैं। अगर मैं अलीगढ़ से एक शायरा हूँ तो ये भी हमारे अलीगढ़ के एक बहुत अच्छे सहाफ़ी हैं, जो अलीगढ़ ही में नहीं अब ये भी पूरी दुनिया में एक तरह से जाने जाते हैं। मैं इनकी बहुत शुक्रगुज़ार हूँ कि इन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि आज ये मेरी गज़लें सुनने चले आए। बहुत शुक्रिया। मैं एक क़ता हाज़िर करती हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा।
मोहतरमा, मैं ही नहीं सुनने आए बल्कि आपको आपके श्रोता दर्शक सुनने के लिए बेचैन हैं और बेताब हैं।
और मैं तमाम श्रोताओं का बहुत दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो ऐसे मौसम में आज मुझे सुन रहे हैं। आप तमाम लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं क़ता हाज़िर करती हूँ, सुनिएगा। उसने मेरी वफ़ाओं का कैसा सिला दिया,
सुबहान अल्लाह, सुबहान अल्लाह।
उसने मेरी वफ़ाओं का कैसा सिला दिया। चाहत की काविशों से मेरा घर सजा दिया। सारे बदन से नूर टपकने लगा मेरे, ये किसने मुझको कांच से हीरा बना दिया? ये किसने मुझको कांच से हीरा बना दिया?
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर। सच में जो सुना था उससे कहीं ज़्यादा आपकी जो आवाज़ है उसमें रस है, मानो कानों के माध्यम से दिल में और आँखों के माध्यम से दिल में आपकी मीठी आवाज़ और सुंदर चेहरे को देखकर लोग यकीनन देखते रह जाएंगे। <laughs> तो साथियों, कुछ गलती हो सकती है क्योंकि मैडम मारूफ अपने फ़न की मारूफ हैं शेर व शायरी गज़ल में, और मैं अदना सा सहाफ़ी हूँ। और आगे बात करते हैं आखिर इस इंटरव्यू की क्या आवश्यकता पड़ी। मैडम, लगातार हम देखते रहते हैं कि सरकार जो वर्क कर रही है, कभी-कभी आप उससे नाखुश भी रहती हैं, कभी-कभी प्रशंसा भी करती हैं। आखिर आपके मन में क्या चल रहा है, जो देश में प्रदेश में जो हो रहा है उसको देखकर जो आपका कोमल हृदय है, गरीब, शोषित, वंचित, असहाय लोगों की एक मदद करने का आपका जो प्रयास है उसको आप बेहतरीन शेर व शायरी के अंदाज में आगे बढ़ाती हैं। आखिर ये प्रेरणा आपको कहाँ से मिलती है और क्या कर गुजरने की मन में है आपके?
सामीन हज़रात और ख़ास तौर पर मनोज जी, चार मिसरे कहने की कोशिश की, वो सुनिएगा। रोज़ जब विदेशों की सैर का मज़ा लेंगे, रोज़ जब विदेशों की सैर का मज़ा लेंगे, देश को गरीबी से किस तरह निकालेंगे। हर कदम पे अब हमको होशियार रहना है, चाय बेचने वाले देश बेच डालेंगे, चाय बेचने वाले देश बेच डालेंगे।
मैडम, जो सुना था बिल्कुल वैसा ही पाया। मैंने सुना था कि जब भी रिहाना शाहीन शायरी करती हैं तो लोगों की धड़कनें बढ़ जाती हैं। यकीनन मेरी भी धड़कनें बढ़ रही हैं।
मेरी अपनी व्यक्तिगत सोच है, जो मैंने महसूस किया है कि हमारे देश में अब से नौ साल पहले क्या नहीं था। आप बताइए, क्या हम पढ़ नहीं रहे थे, क्या हम जहाज़ों में नहीं घूम रहे थे, या हमारे पास ट्रेन नहीं थी, क्या नहीं था हमारे पास, क्या हमारे पास अच्छी यूनिवर्सिटियाँ नहीं हैं, कॉलेजेस नहीं थे, या हम अब से नौ साल पहले भाईचारे के साथ नहीं रहते थे। हम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, हम बहन भाई की तरह हैं। आ, वो एक मेरा आ, आ, एक किसी गीत का चार मिसरे हैं कि रामा और रहमान एक है। मैं ये नौ साल की गवर्नमेंट को कहना चाहती हूँ कि रामा और रहमान एक हैं, कब दोनों में खटकती है। रामा और रहमान एक हैं, कब दोनों में खटकती है। आपस के झगड़ों से भाई नाक देश की कटती है। सबके लहू का एक रंग है, दुनिया को दिखलाता चल। तो मैं यही कहना चाहूँगी, अगर मेरा ब्लड ले लीजिए, मनोज जी का ले लीजिए, मिला लीजिए, उसका क्या रंग अलग होगा?
बात आपने बहुत अच्छी कही, यूनिवर्सिटीज़ की कही और रेल की भी कही। रेल पर एक अभी बिल्कुल ताज़ा तरीन घटना मैं देख रहा हूँ लगातार पिछले कई दिनों से, जिसको असली भारत देखना हो वो अलीगढ़ रेलवे स्टेशन पर पहुँचे। यहाँ पर बिहार से आए हुए श्रमिक जो अपनी घर गृहस्थी का सामान, रोज़मर्रा की व्यवस्थाओं को लेकर बिहार से हमारे क्षेत्रों में आते हैं और भट्टे पर मजदूरी करने के बाद ये लगातार इनका पलायन का वर्क चल, आ, समय चल रहा है, वक्त चल रहा है। ये आ, शाम को ट्रेन के माध्यम से बिहार की ओर कूच कर रहे हैं। स्थिति इतनी विकराल है कि छोटे-छोटे मासूम बच्चे, नंगे बदन श्रमिक और मैले कुचैले कपड़ों में लपटे हुए बदन के साथ ट्रेन में यात्रा कर रहे हैं। रोज़ाना पता चलता है कि किसी सवारी के बच्चे रह गए, किसी का सामान रह गया और बहुत से लोग उनके साथ दुर्व्यवहार भी कर रहे हैं। तो ये भारत की असली तस्वीर मैं बता रहा हूँ, मैं किसी राजनीतिक व्यक्ति की आलोचना नहीं कर रहा। हम आगे की ओर चलते हैं मैडम की ओर। मैम, सुना है आप भारत के अलावा बहुत से देशों में अपनी शानदार शायरी के लिए जानी और पहचानी जाती हैं। ये आपको प्रेरणा कैसे मिली? शेर व शायरी में आपने अंतर्राष्ट्रीय मुकाम कैसे बनाया? जो लोग नए जुड़ना चाह रहे हैं उन्हें आप जैसा मुकाम पाने के लिए क्या करना हो?
देखिए, मैं बहुत मिडिल क्लास फैमिली से थी। मैं, मेरे यहाँ पढ़े लिखे सब थे, लेकिन आ, सब आ, यूनिवर्सिटी में थे, पढ़े लिखे थे, लेकिन माली हालत बहुत अच्छी नहीं थी। और मैं जिस मुआशरे से आती थी, आई हूँ वहाँ पर बहुत ज़्यादा पर्दा था लड़कियाँ बाहर नहीं जा सकती थीं, पढ़ने के लिए भी नहीं जा सकती थीं। हर धर्म की एक चीज़ होती है कि अपने अपने धर्म को इंसान फॉलो करता है, लेकिन वो जो उस जब का माहौल था, वो माहौल बहुत ही मुश्किल भरा था। और मेरा उस मुश्किल भरे माहौल में बाहर निकलना, ये एक बहुत कमाल की बात थी कि मैं बाहर निकली हूँ। लेकिन जब मैंने शायरी शुरू की आ, मेरे आ, मुझे अब्बा ने आ, बहुत मुझे मेरे हौसला अफजाई की कि नहीं बेटा अगर आपका ये शौक़ है तो आप बाहर जाइए और आप जो आपको अच्छा लगता है आप कीजिए लेकिन आप कभी पीछे मुड़ के मत देखिएगा। ज़माना है ज़माने को बोलना आता है जो आपने करना है आप कीजिए। वो मैंने किया।
सबसे पहली शायरी जो थी सुना है काफ़ी शोर हुआ था, उस पर आपको पुरस्कार भी मिला था। लगभग सोलह सत्रह साल की उम्र रही होगी आपकी उस समय। तो थोड़ा सा उसकी दो पंक्तियाँ सुनाए, श्रोता बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं आपकी सुरीली आवाज़ को सुनने के लिए।
देखिए जो मेरी जो मैंने पहला शेर कहा था वो तो अगर मैं उसमें जाऊंगी तो काफ़ी लंबा हो जाएगा, वो मत पूछिए, मैं एक आपके इंटरव्यू में बोल चुकी हूँ। पहला शेर था मेरा कि रहा पास तो अजनबी की तरह, हुआ गुम तो अपना पता दे गया।
वाह।
रहा पास तो अजनबी की तरह, हुआ गुम तो अपना पता दे गया। मैं आवाज़ देती रही वक्त को, मैं आवाज़ देती रही वक्त को, वो बेरहम था बद्दुआ दे गया। ए शाहीन कश्ती तो डूबी मगर, ए शाहीन कश्ती तो डूबी मगर, नया हौसला ना खुदा दे गया।
बहुत अच्छा गीत सुना रही हैं आप। <laughs> जो श्रोता हैं उर्दू के, विशेषकर श्रोता, उनकी काफ़ी अच्छे तरीके से बात समझ में आ रही होगी। मैडम, एक मैं सवाल पूछना चाहता हूँ। जैसा कि आपने कहा कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में भाई बहन का रिश्ता है और अक्सर बर्तन खटकते हैं, तो मणिपुर के इम्फाल में जो घटना घटित हो रही है, अप्रिय घटना जो घटित हो रही है, इस पर आपकी क्या राय है, आपके क्या विचार हैं?
देखिए मणिपुर में मेरे ख़्याल से आज पचपन दिन हो गए होंगे। वहाँ जो हालात हैं बहुत अफसोस की बात है कि केंद्र में जो सरकार है वो वहाँ पर सरकार है, स्टेट में।
प्रदेश में और केंद्र में।
चाहें तो ये एक घंटे में राइट्स को बंद करा सकते हैं, लेकिन नहीं, क्योंकि इन लोगों को राजनीति करनी है, इसलिए वो राइट बंद नहीं होंगे। और बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, हमारा हिंदुस्तान जल रहा है, हिंदुस्तान का एक हमारा स्टेट जल रहा है और हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो आराम से बहुत बाहर अपने जो चार, तो बहुत अफसोस के साथ मैं कह रही हूँ, अगर वो मणिपुर चले जाते तो शायद हम हिंदुस्तानियों के दिल में ठंडक हो जाती कि हमारे मोदी जी चले गए। तो मैं अफसोस के साथ में कहूँगी कि जो पचपन दिन से जो स्टेट जल रहा है तो वहाँ हमारे पीएम को ख़ुद जाना चाहिए था। मैं चार मिसरे मैंने कहे हैं जिस दिन मोदी जी रवाना हुए हैं। मैं काफ़ी दिन से इसको मणिपुर को महसूस कर रही थी और उसी बीच में मोदी जी चले गए तो फिर मेरे कलम रुका नहीं फिर। फिर मैंने ये चार मिसरे कहे, वो मैं आपको सुनाती हूँ। मसाइल देश के देखे तो जैसे डर गए साहिब, विदेश चले गए।
क्या बात
मसाइल देश के देखे तो जैसे डर गए साहिब। गए परदेस तो सब मन की बातें कर गए साहिब। मणिपुर की वो चीखें रात दिन कानों में आती हैं। मणिपुर की वो चीखें रात दिन कानों में आती हैं। वहाँ क्यों सैकड़ों बेमौत आखिर मर गए साहिब।
मैडम काफ़ी भारी भरकम कह रही हैं आप, लेकिन मोदी जी तो बिजी थे, पर देश के गृह मंत्री जी तो गए थे वहाँ। अब ज़रूरी थोड़ी है कि प्रधानमंत्री ही जाएं, गृह मंत्री जी भी तो मोर्चा संभाले हुए हैं।
देखिए, गृह मंत्री को भी इतना बड़ा पावर होता है कि वो भी चाहते तो दिल इन्हें जाने की ज़रूरत ही नहीं होती। दिल्ली में बैठे बैठे राइट्स ख़त्म हो जाते वहाँ पर, लेकिन गवर्नमेंट नहीं चाहेगी तो नहीं होते हैं।
चलिए, ये तो काफ़ी गंभीर विषय था। अब श्रोता और दर्शकों की दरकार है, डिमांड है, दरखास्त है आपसे कि कुछ ऐसा सुनाएं जो जैसा कि लोग कहते हैं कि रिहाना शाहीन जब सुनाती हैं तो लोगों की धड़कनें रुक जाती हैं या बढ़ जाती हैं।
देखिए, आप मुझे अक्सर कवर करते हैं। इन दिनों मैंने एक ताज़ा ग़ज़ल कही है, आ, उसका एक मतला चंद शेर मैं आपको हाज़िर करती हूँ और हमारे श्रोता भी बहुत मज़े से सुन रहे हैं। एक एक शेर पे आपकी तवज्जो चाहूँगी और दाद चाहूँगी। सुनिएगा। छोड़ जाने को कोई बात ज़रूरी थी क्या, छोड़ जा
क्या बात, क्या बात, क्या बात है। छोड़ जाने को कोई बात ज़रूरी ही थी क्या?
छोड़ जाने को कोई बात ज़रूरी थी क्या, छोड़ जाने को कोई बात ज़रूरी थी क्या? छोड़ जाने को कोई बात ज़रूरी थी क्या? छोड़ जाते ये खुराफात ज़रूरी थी क्या? छोड़ जाते ये खुराफात ज़रूरी थी क्या? और ये शेर मुलाहिज़ा कीजिएगा। तंज के तीर चलाने से सुकून आया।
वाह वाह वाह।
तंज के तीर चलाने से सुकून ना आया। मेरी आँखों की ये बरसात ज़रूरी थी क्या?
वाह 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 क्या बात है।
मेरी आँखों की ये बरसात ज़रूरी थी क्या? और ये शेर भी सुनिएगा। मेरे दिल चैन से एक दिन तू मुझे रहने दे। मेरे दिल चैन से एक दिन तू मुझे रहने दे। आज फिर यादों की बारात ज़रूरी थी क्या? आज फिर यादों की बारात ज़रूरी थी क्या? और देखिए, ये बड़ा नाजुक सा शेर है जो मैंने इसमें कहा है। मेरी एक बात सुनी और न कुछ तुम बोले।
वाह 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 वाह।
मेरी एक बात सुनी और न कुछ तुम बोले। बेसबब की ये मुलाकात ज़रूरी थी क्या?
वाह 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 वाह।
बेसबब की ये मुलाकात ज़रूरी थी क्या? और गज़ल का आखिरी शेर। मैंने सोचा था यही रात खुशी की होगी। मैंने सोचा था यही रात खुशी की होगी। गम उठाने को यही रात ज़रूरी थी क्या?
और ग़ज़ल का मक्ता हाज़िर कर रही हूँ, मुलाहिज़ा कीजिएगा। लोग हंस हंस के सुनेंगे ए रिहाना शाहीन, लोग हंस हंस के सुनेंगे ए रिहाना शाहीन, ये कहानी भी मेरे साथ ज़रूरी थी क्या, ये कहानी भी मेरे साथ ज़रूरी थी क्या।
बहुत सुंदर, बहुत ही अच्छा तरन्नुम के साथ आपने गीत गाया। मैडम, अभी एक कुछ दिनों पहले एक मोहतरमा से बात हो रही थी हमारी, तो उन्होंने कहा कि दो तरह के लोग होते हैं। एक तो ऐसे लोग होते हैं जो सामने खड़े हैं, आपको पता है वो तुम्हारे दुश्मन हैं, और एक ऐसे होते हैं जो साथ में रहकर ना जाने कब आपके साथ छल, धोखा, फरेब कर दें। ऐसे लोगों के लिए क्या कहना चाहेंगे?
आ, मैं दुश मैं दुश्मनी मैं दुश्मन को इस तरह मतलब आ, मैं दुश्मन को इस तरह ट्रीट करती हूँ, ये चार मिसरों में कहूँगी। हाँ ये सच है कि दुश्मनों से भी, हाँ ये सच है कि दुश्मनों से भी दोस्ताना कलाम करती हूँ। हौसला हो तो कत्ल कर देना, मैं तुम्हें भी सलाम करती हूँ, मैं तुम्हें भी सलाम करती हूँ।
क्या बात है, वाह, क्या बात है। हौसला हो
तो कत्ल कर देना।
तो कत्ल कर देना, मैं तुम्हें भी सलाम करती हूँ। मैडम, वाकई मज़ा बांध दिया आपने, और श्रोता हाथ रगड़ रगड़ कर, हाथ मल मल कर आपको एक टक देख और सुन रहे हैं। आपके मन में जो भाव आ रहा हो, गज़ल, कतार, गीत और कोई पुरानी यादें अगर हों तो आप गीत गा सकती हैं और गुनगुना भी सकती
एक क़ता और एक गज़ल मैं वो सुनाना चाहती हूँ जो मैंने कतर में पढ़ी थी, कतर के मुशायरे में। मुलाहिज़ा कीजिएगा।
मुँह से बोलो तो कुछ सुकून मिले, मुँह से बोलो तो कुछ सुकून मिले। ये हमारे जो सामाइन बैठे हैं ये सब नौजवान हैं ज़्यादातर, और अगर जो भूतपूर्व नौजवान हैं वो इस पर अमल ना करें, ये सुने। मुँह से बोलो तो कुछ सुकून मिले, पास आओ तो बात बन जाए। रोज़ मेरी गली में आते हो, दिल में आओ तो बात बन जाए। और मुझे इस पस मंज़र में चार मिसरे और याद आ रहे हैं, वो भी हाजिर करती हूँ। जहर पी कर भी इश्क की खातिर, जहर पी कर भी इश्क की खातिर, नाच सकती हूँ, झूम सकती हूँ। तुम तो होठों की बात करते हो, तुम तो होठों की बात करते हो, मैं तो शोलों को चूम लेती हूँ।
क्या बात है, वाह, क्या बात है, वाह।
और देखिए ये गज़ल मैंने वहाँ कतर में फ़रमाइश पर पढ़ी थी। गज़ल तो मेरी काफ़ी पुरानी है ये, लेकिन आपको बिल्कुल ऐसे सुननी होगी जैसे आ, आज ही आप सुन रहे हैं। वो इस तरह मैं कहूँगी कि एक आ, शराब, एक बीवी और एक गज़ल, ये तीन चीज़ें कभी पुरानी नहीं होती हैं। ऐसे ही सुनिएगा आप मेरी गज़ल ये। जहाँ हुस्न के शामियाने लगे हैं, जहाँ हुस्न के शामियाने लगे हैं, जहाँ हुस्न के शाम आने लगे हैं, वहाँ आप क्यों आने जाने लगे हैं?
वाह, क्या बात,
वहाँ आप क्यों आने जाने लगे हैं? और मनोज जी, ये शेर सुनिएगा। वो शिद्दत से फिर याद आने लगे हैं। शायद इस शेर में आप भी अपने माजी में खो जाएँ। वो शिद्दत से फिर याद आने लगे हैं, वो शिद्दत से फिर याद आने लगे हैं, मेरे ज़ख्म दिल मुस्कुराने लगे हैं, मेरे ज़ख्म दिल मुस्कुराने लगे हैं। इशारों इशारों में अपनी नज़र से, इशारों इशारों में अपनी नज़र से, सुना है वो जादू जगाने लगे हैं, सुना है वो जादू जगाने लगे हैं। और ये शेर मैं सामाइन की नज़र कर रही हूँ। जो दिल में है इजहार कर दीजिए ना, जो दिल में है इजहार कर दीजिए ना, जो दिल में है इजहार कर दीजिए ना, मुझे आप क्यों आज माने लगे हैं, मुझे आप क्यों आज़माने लगे हैं। और देखिए, ये शेर उन कमज़र्फ लोगों के लिए मैंने कहा है। शेर सुनते ही आप समझ जाएंगे। सिला चाहते हैं वो अपनी वफा का, सिला चाहते हैं वो अपनी वफा का, सिला चाहते हैं वो अपनी वफा का। हथेली पे सरसों जमाने लगे हैं, हथेली पे सरसों जमाने लगे हैं। और गज़ल का आखिरी शेर मेरा पसंदीदा, शायद आप हज़रात को पसंद आए। वो एक मेहरबान था, मेरा राज़दां था। मुलाहिज़ा कीजिएगा। वो एक मेहरबान था, मेरा राज़दां था। वो एक मेहरबान था, मेरा राज़दां था। वो एक मेहरबान था, मेरा राज़दां था। मनाने में जिसको ज़माने लगे हैं, मनाने में जिसको ज़माने लगे हैं। और गज़ल का मक्ता हाजिर करती हूँ। मैं शाहीन सब जानती हूँ न पूछो, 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 वो क्यों नाज मेरे उठाने लगे हैं, वो क्यों नाज मेरे उठाने लगे हैं।
वाह, बहुत शानदार। जैसा सुना था वैसा ही पाया। मलिका तरन्नुम मोहतरमा रिहाना शाहीन ने इतना विवश कर दिया हमें सुनने के लिए कि मैडम मैं तो भूल ही गया था कि मैं आपका इंटरव्यू ले रहा हूँ, मैं तो आपको एक टक देख और सुन रहा था। और यकीनन श्रोता और दर्शक भी पूरा आनंद ले रहे होंगे। साथियों, समय बहुत हो चला है और अगली मुलाकात जल्द करेंगे। हमारे साथ थी मलकाए तरन्नुम रिहाना शाहीन जी, जिन्होंने अपना कीमती वक्त देकर हमें सम्मानित किया। और श्रोता और दर्शक जो भारत के बाहर के लोग सुन रहे हैं, कृपया अपनी प्रतिक्रिया दें, कमेंट, लाइक, शेयर करें और Manoj Aligadi से प्यार मोहब्बत दर्शाने के लिए उसको हमको लाइक सब्सक्राइब करें। मैं हूं आपका अक्सनगार सहाफ़ी। इंशाअल्लाह जल्द मुलाकात होगी। शुक्रिया।